गुद इवनिंग टू आल आपका मेरे चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है आज दिन मंडे है बहुत अशेरे का दिन है यहां मंदिर आए हुए हैं क्योंकि इंडियन फेस्टिबल तो बिना मंदिर जाए पुरे ही नहीं होते हैं यहां बहुत अच्छा लगता है जहां हम लोग मंदिर आया है वहाँ यह देखिए छोटी सी मेदी है इसे चैनल बंदी तो प्रूटिफुल लग रहा है यह आना दगा नहीं सेथी हैं बहुत भी अच्छा लग रहा था यह देखिए बहुत स्पेस्टिबल बहुत स्वाट अच्छा लगता है यहां आकर तो बहुत अच्छा लगते हैं मन को शांती जैसी मिल जाती है अम मेंट्रूपीस के लिए और भगवान के प्राथर के निकले तो मंदिर आते हैं यहां के यह दो चीज़ें फूरी हो जाती है आजी एंट्रिंस पर देखिए बहुत अच्छे से हन्वान जी का मंदिर अपर दे अच्छा लगता है आज दशेर एक दिन जैसे सभी किया गाड़ी पूजन और हमारे शस्त इन सब की पूजा होती है तो मैं भी यहां पर यह बस पूजा कर रही हूं हमारे जो मांजी का सिंदूर होता है उसे स्वास्तिक बनाकर पूजा करते हैं अपनी गाड़ी पे पूज़ेलर पे पोड़ेलर पे हैं माला चड़ा रहे हैं ही मेरी हस्बिन मिश्कर आप लोग बताइए कमेंट सेक्शन में आप क्या किस तरीके से पूजा उसे फसा दी ना पकड़ना एक पिर यह इसको मैं वहां रग दो पत्थर पे रग दो दी जोट यह पहाद के पूज़े कि कितना सुन्ड़ है मेरी बहुत सुन्बर डेकुरीट किया गया थे दशारे वाली दिन क्यों हमान जी का मंदिर हो नहीं कर दो अब यह एक यह फैमिली फोटो हो जाती है यह देखिया यह मेरी बेटी ने क्लिक करी है यह पेरी बेटी से फोर येर की है यह उसने पेंटिंग बनाई है अभी मैं आप से यह रस्पी शेयर कर देए हूँ मैंने थोड़ा यह बटर डाला है इसमें यह प्याच मोटे हुए कटे अत्रग डालकर इसको सौटे कर लिया है यह थोड़ा सा ब्राउन हो जाएगा तो इसमें यह चार काचू और गरा मसाले डालें गरा मसाले आप स्टार्टिंग में भी डाल सकते हैं जब हमने बटर गरम किया था इसमें अब टमाटा डाल देंगे हम कटिवे दू इनको हमें अच्छे से सॉफ्ट कर ले रहा है नमक डालने से जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं यह थोड़ा सा पानी डालके हम इसे सीटी लगा लेंगे और इसे ठंडा करके इसे हम पेस्ट बना लेंगे मैंने सेम कुकर में ऑईल गरम कर रखा है और जो मैं हमेशा कुकर में कभी-कभी मटर पनीर बनाओ बहुत टेस्टी बनता है यह मैंने बटर एट कर लिया है इसमें गरम यह हमारे सारे मसाले लाल मेश पाउडर है इसमें धनिया पाउडर हल्दी है और सॉट अकॉर्डिंग से जल्दी से करके हमें इसे पेस्ट जाल देना मैं दर्वाई से जल सकता है मैं हमेशा ऐसे ही करके बनाना पसंद सर्टिंग कु करमें कि बहुत अच्छी थिक सी क्रेवी बनती है इसमें भी मैं सीटी लगा लेती हूं मसाले में मुझे जल्दी होती है थोड़ा पाई डालके ये कटे हुए पनीर क्यूब्स डाल दिये ये फ्रोजन मतरली हुई है मैंने इससे डाल दिये पानी अकॉर्डिंग तो हम अपने जैसी कंसिस्टेंसी बनानी है हमें उस कंसिस्टेंसी कर लेंगे इसमें नमक डालेंगे हम टेस्ट के अकॉर्डिंग तिहान से डाली हमें नमक पहले भी एड़ किया था थोड़ी सी कसूरी मैठी डालेंगे اس में और पानी हमें जैसी ग्रेवी बनानी है थेक या मेडियम कंसिंसी टीचा और भूलें या مरालींगे में हमेश्चा गरम पाइं डालती हूं क्युकि इस zeker zien का बीका अच्छा था इसे बंद करने के बाद slow heat पर एक सीटी लगा देंगे उसके बाद हम बंद कर देंगे कुकर ठंडा होने का वेट करेंगे यह देखिए आप इसके गिरेवी देखिए यह बहुत ही अच्छे अभी थोड़े देर बाद यह और थिक हो जाती है यह आप रेस्पी जरूर ट्राय करिए आपको यह रेस्पी बहुत पसंद आने वाली है